Friends, welcome to my YouTube channel. ये मेरा मॉड्यूल फोर चल रहा है जिसमें साइट टू साइट कनेक्शन के ऊपर मैं वीडियो लेकर आया हूँ। Sophos firewall version 18.5 ET 803 online class का मेरा डे 16 है। तो चलिए शुरू करते हैं इस यूट्यूब चैनल वीडियो को। उससे पहले मैं माउस हाईलाइटर इनेबल कर लेता हूँ। गाइज, मैंने बहुत सारे वीडियोज बना दिए हैं यूट्यूब पे, आप जाके देख के आप कंप्लीट firewall कॉन्फ़िगरेशन सीख सकते हैं। तो गाइज, आज का जो मेरा टॉपिक है, लास्ट टॉपिक है remote Ethernet device RED. RED में हम डिप्लॉयमेंट कौन कौन से मेथड से डिप्लॉयमेंट कर सकते हैं, डिप्लॉयमेंट्स मॉड्यूल्स क्या क्या है, मोड्स क्या क्या है और मॉड्यूल क्या है। और हमारा लास्ट वीडियो जो I P six V P N पे था उसको हमने कंप्लीट कर लिया। इस मॉड्यूल के मेरा ये लास्ट वीडियो है। तो चलिए शुरू कर लीजिए हम लोग इस यूट्यूब चैनल वीडियो को। और remote Ethernet device RED, RED overview में प्लग एंड प्ले डिवाइस है फॉर ब्रांच ऑफिस कनेक्टिविटी। जैसे आपके पास दो ऑफिस है, एक दिल्ली एक मुंबई। एक दिल्ली में पाँच से छः यूजर बैठते हैं, नॉर्मल यूजर बैठते हैं, और मुंबई में आपका हेड ऑफिस है। तो उस, उसके लिए आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है red device है। आप red device लीजिए, प्लग एंड प्ले है, आप लगाइए और आप ऑटोमेटिकली आपके सारे एंड पॉइंट जो दिल्ली में है वो ऑटोमेटिकली आपके हेड ऑफिस के firewall के नेटवर्क से इंटीग्रेट हो जाएंगे। तो ये plug and play branch, branch office connectivity के लिए यूज होता है। मोस्टली आजकल लोग इसको यूज करते हैं। इसका मैं आगे डिटेल भी पूरा बताऊंगा। No technical expertise required on site, मतलब दिल्ली साइड में आपको कोई टेक्निकल पर्सन नहीं चाहिए। आपने मुंबई से एक छोटा सा राउटर भेजा, बोल दिया आपने कि इसको भैया पावर ऑन कर दो, इसके लाइन पोर्ट ए वन पे लाइन ये केबल एक स्विच में लगा दो, उससे सारे कंप्यूटर कनेक्ट कर दो, चालू हो गया। और create a layer two tunnel to, to the Sophos firewall, ये टनल लेयर टू क्रिएट करता है। इसके आगे चल के मैं पूरा इसका डिटेल आपको बताऊंगा। इसमें जो पोर्ट यूज होता है TCP three two four zero port use होता है और UDP three two four one zero port use होता है इस डिवाइस में। और इसका पर्पज है, पर्पज जो है इसका control TLS authenticate, authenticated with the mutual X point five zero nine certificate check. तो इसके अंदर सर्टिफिकेट्स भी रहते हैं और लेयर टू डिवाइस है तो टीएलएस ऑथेंटिकेशन भी इसमें होता है। Data encapsulated traffic using the A, AES 256 encryption and SHA1 HMAC authentication. तो इसके अंदर 256 बिट का इंक्रिप्शन भी लगता है डेटा एब्सोल्यूशन के लिए, और इसमें SA1 का ऑथेंटिकेशन भी लगता है। तो काफ़ी सिक्योर डेटा हमारा firewall से red device को कनेक्ट होता है। तो I think so ये डिवाइस बहुत अच्छा है यूज करने के लिए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो हमारे जो डिप्लॉयमेंट ऑप्शन है कुछ इस तरह से ये डिप्लॉय होता है। आपको ये दोनों साइड पे इंटरनेट चाहिए और फिर उसको वो इंटरनेट के ट्रैफिक हम firewall पर डालेंगे। तो कुछ आपका ये red device है, आपका हेड ऑफिस का firewall है। तो configure red device on hardware, मतलब हेड ऑफिस, ये हेड ऑफिस के firewall में हमको कॉन्फ़िगर करना है। स्टोर कॉन्फ़िगरेशन साइट, यहाँ से हमारा RED provisioning service red dot astro dot com, ये सर्विस हमको ऑन होनी चाहिए firewall पे।
और हम यहाँ RED डिवाइस हम कनेक्ट कनेक्ट करेंगे। रिसीव, ये रिसीव हमारा रिसीवर हमारा है, यहाँ पे लोकल आईपी DHCP रहेगा, ऑटोमेटिकली देगा, राउटर हो जाएगा यहाँ पे, और डिप्लॉय RED डिवाइस। तो हमारा कुछ इस तरह से कम्युनिकेशन होगा। और जब ये दो, जब ये डिवाइस कनेक्ट हो जाएगा एक बार firewall से, तो हमारा इस्टेब्लिश लेयर टू टनल हो जाएगा। तो कॉन्फ़िगर में सब फर्स्ट पॉइंट हमारा आता है कॉन्फ़िगर द RED डिवाइस. हमने जब कॉन्फ़िगर कर दिया तो स्टोर कॉन्फ़िगरेशन, हमने स्टोर कॉन्फ़िगरेशन किया, red dot store dot com यहाँ पे स्टोर किया। और नंबर थ्री हमारा आ जाता है डिप्लॉय द रेड. हम जब डिप्लॉय रेड को डिप्लॉय करेंगे और किसी भी लोकेशन पे, तो रिसीव लोकल आईपी डीएनएस DHCP, तो हमको जो लोकल आईपी जो वहाँ पे हमको मोड DHCP रखना पड़ेगा ताकि जो आईपी आएगी हमको DHCP में रिलीज हो जाए। फिर नंबर फाइव आता है सेंड RED आईडी। जब RED डिवाइस के एक यूनिक आईडी होती है RED आईडी, जब वो RED आईडी एस्ट्रो के पास शेयर करेगा, वो RED आईडी हमारे firewall पे कॉन्फ़िगर रहेगी, तो ऑटोमेटिकली वो हमारे firewall पे रीडायरेक्ट कर देगा। जब हम इस firewall के ऊपर RED आईडी को कॉन्फ़िगर करेंगे तो उसमें क्या होता है, रेड का एक यूनिक आईडी होती है, उस आईडी को हमको अपने firewall पे इंटीग्रेट करना पड़ता है, कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। तो नंबर सिक्स है सेंड कॉन्फ़िगरेशन। तो फिर जब हमारे firewall के पास ये इसका आईडी आ जाएगा, तो हमने यहाँ पे ऑलरेडी अपने firewall में कॉन्फ़िगरेशन कर रखा है, तो ये कॉन्फ़िगरेशन फिर ये सेंड करेगा रिमोट डिवाइस मतलब RED डिवाइस को। जब RED डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन रिसीव करेगा तब वो सेवंथ नंबर पे स्टेब्लिश लेयर टू हमारा बन जाएगा और हमारा ब्रांच ऑफिस हेड ऑफिस की कनेक्टिविटी स्टार्ट हो जाएगी। तो पूरा प्रोसेस यही है, मैं एक बार रिपीट करता हूं। Configure red device on head office firewall. Head office firewall को लॉगिन करना है, यहाँ पर हमको RED डिवाइस को कॉन्फ़िगर करना है। कॉन्फ़िगर करने के बाद नंबर टू पे आता है हमारा स्टोर कॉन्फ़िगरेशन, हमने स्टोर कॉन्फ़िगरेशन कर दिया। नंबर थ्री हमने डिप्लॉय RED डिवाइस, हमने RED डिवाइस को डिप्लॉय किया किसी एक लोकेशन में, मतलब दिल्ली में किया। Number four receive local IP DHCP. अब हमको RED डिवाइस में लॉगिन करना है। यहाँ पे लॉगिन करने के बाद इसका आईपी जो हमको रिसीविंग आईपी है उसको हमको DHCP मोड में रखना है। फिर नंबर फाइव पे आता है सेंड आईडी। जैसे हम इसको नेट से कनेक्ट कर देंगे तो ये हमको बोलेगा कि सेंड RED आईडी। जब हम ये जैसे ही नेट से कनेक्ट होगा ये RED डिवाइस, तो अपना ऑटोमेटिक ये आईडी ब्रॉडकास्ट करेगा जो जाके हमारे firewall के पे हिट होगा, क्योंकि हमने यहाँ पे उसको रजिस्टर्ड कर लिया है। जब ये firewall पे हिट होगा तो ये firewall यहाँ से कॉन्फ़िगरेशन सेंड करेगा इस RED डिवाइस को, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे एरो बना हुआ है, ये RED डिवाइस को शेयर करेगा और फिर हमारा red device tunnel to number seven tunnel establish layer two tunnel, तो हमारा टनल टू इस्टेब्लिश हो जाएगा और प्रॉपर तरीके से फंक्शनिंग हो जाएगा। तो इसमें इतना ही, बहुत कंफ्यूजन नहीं है, आप एरो भी देख सकते हो प्रॉपर तरीके से यहाँ पे डिजाइन किया हुआ है। तो हम नेक्स्ट बढ़ते हैं।
अब RED device डिप्लॉय करने के तीन मेथड्स होते हैं। RED डिप्लॉयमेंट मोड्स, तीन मोड्स होते हैं जिसमें हम RED device को डिप्लॉय कर सकते हैं। Standard unify, standard split, transparency split, transparent split. तो जो सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज होता है, जो मोस्ट यूज होता है, ये हमारा यूज होता है स्टैंडर्ड यूनिफाई। स्टैंडर्ड यूनिफाई में गाइज होता यही है कि जो भी ट्रैफिक हमारी होती है वो firewall से आती है और firewall पूरे रिमोट firewall ही पूरे remote network को मैनेज करता है। तो हमेशा इसी को चलाना चाहिए क्योंकि दिस इज अ बेस्ट, क्योंकि यहाँ पे जो RED device हमने लगा है यहाँ पे पूरा ट्रैफिक जो है firewall पे जा रहा है, ना कि इंटरनेट से थ्रू होके आ रहा है, मतलब ये firewall से रीडायरेक्ट हो रहा है। अब स्टैंडर्ड में क्या होता है कि इसमें bandwidth ज़्यादा लगता है। अब इसमें क्या होगा कि पहले आपका इंटरनेट को ट्रैफिक जाएगा, इंटरनेट से फिर आपके firewall पे आएगा, तो वाया इंटरनेट जाएगा, तो ये थोड़ा रिस्की है और मतलब कंपेयर टू स्टैंडर्ड ये ज़्यादा अच्छा है। और इसमें भी सेम कंडीशन है, इसमें भी ज़्यादा bandwidth लगता है और पर्पस तो हमारा एक ही, लेकिन ये इंटरनेट को ट्रैफिक को यूज करता है जो रिस्की हमारे लिए हो सकता है। तो हम जो प्रीफर करते हैं, जो इसको हम लोग यूज करते हैं, वो हम स्टैंडर्ड यूज करते हैं। Standard is the best because सारी, सारे जितने भी ये एंड पॉइंट होते हैं, ये क्या है कि ये हमारे firewall से मैनेज होते हैं या इस, इसमें मैनेज होते हैं, स्टैंडर्ड में मैनेज होते हैं। इनमें इंटरनेट यहाँ से पॉलिसी बेस्ड हमको राउट पॉलिसी डालना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं तो हमारा यहाँ से इंटरनेट जा सकता था। तो मैं, मैं जो सजेस्ट कर रहा हूँ, जो मैं यूज करता हूँ, स्टैंडर्ड Unified डिवाइस यूज करता हूँ, protocol यूज करता हूँ, आप भी इसको यूज करिए। और इसके बारे में डिटेल जो रहेगी मैं आपको आर्टिकल में दे दूंगा, आप उसको जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Configuring RED in different different deployment option है, यहाँ पे ऑप्शन है zone for RED interface on the Sophos firewall, split and IP address, IP address for RED interface on the firewall static, static DHCP। इसमें DHCP लगता है, ये दो में स्टैटिक लगता है। DHCP over the remote network optional, optional इसमें नो होता है। तो uh, हम इसके ऊपर चर्चा कर रहे हैं क्योंकि ये ये हमको चाहिए split network that are access through the remote from the remote side. तो इसमें ऑप्शन, बाकी इसमें तो कुछ ऑप्शन नहीं है, इसमें ऑप्शंस है, इसमें भी ऑप्शंस है। Split DNS, DNS server, DNS server from split, सिर्फ इसमें ट्रांसपेरेंट में होता है और बाकी किसी में नहीं होता है। इसी तरह से बाकी के डिटेल जो मैक फिल्टरिंग ऑप्शनल है, आप मैक फिल्टरिंग कर सकते हैं, टनल कंप्रेशन भी कर सकते हैं। तो मैक फिल्टरिंग हम लोग यूज करते हैं, आप भी यूज करेंगे तो it will better and best. और फिर ये RED device का ये पोर्ट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, sd-red-20 and sd-red-60, ये दो मॉडल दिए हुए हैं, ट्वेंटी और सिक्सटी, दोनों दोनों के पोर्ट्स दिए हुए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। कुछ इसी प्रकार से डिवाइस आता है गाइस, आप भी इसको देखेंगे तो अब ये एच डी रेड मॉडल्स हैं, यहाँ पे दो मॉडल एच डी रेड के आते हैं जो हम यूज कर रहे हैं। ये twenty twenty H D red twenty हम यूज करते हैं। इसका ये डिटेल्स, इसका ट्वेंटी फाइव एम पी का bandwidth मैक्सिमम आउटपुट है और एच डी सिक्सटी का एट फिफ्टी एम बी पी एस है और लाइन पोर्ट इसमें फोर इंटू टेन है और इसमें गीगाबाइट्स है, सेम सेम दोनों में सेम लाइन पोर्ट्स हैं। और यहाँ पे इनकी साइट्स हैं जैसे one ten hundred M B P S B X T X shared with S A P और two hundred ten based on T X the WAN भी इसमें दे दिया है, WAN one is shared port on S A P और एस ए पी पोर्ट भी दिया है, दोनों में एस ए पी पोर्ट मिलते हैं हमको। और P O E ports two fifty में ट्वेंटी में नहीं मिलता है, बाकी एच डी सिक्सटी में पी ओ ई पोर्ट हमको मिलते हैं थर्टी वाट्स के। और यहाँ पे एक्सपेंशन बाई में one for with the optional WiFi और फोर जी एल टी कार्ड भी मिलते हैं। स्वैपेबल कंपोनेंट में हमारा optional second secondary power supply भी मिलता है, हम उसको सेकेंडरी पावर सप्लाई देके ताकि हमारा पावर फेलियर भी ना हो। तो ये टोटल मैंने आपको रेड मॉडल्स का पूरा डिटेल बताया, जिसमें कॉन्फ़िगरेशन से लेके कौन-कौन से मॉडल्स हैं, क्या-क्या मिलते हैं, उनके सारे डिटेल्स मैंने इसमें आपको शेयर किया है। और डिसकंटिन्यू सपोर्टेड रेड मॉड्यूल ये डिसकंटिन्यू हो गए हैं, तीन, तीनों के तीनों डिसकंटिन्यू हो गए, तो इसका भी देख के कोई डिटेल मतलब नहीं है। अब आपको जो नेक्स्ट मॉड्यूल परचेज करना है ट्वेंटी सिक्सटी, और ये, ये सारे मॉडल डिसकंटिन्यू हो गए हैं। तो गाइज इस वीडियो में मैं इतना ही बताना चाहूँगा, और आप लोग एक बार इसको अच्छी तरह से देखिए। अगर कुछ प्रॉब्लम है, अगर इसमें कुछ आपको कन्फ्यूजन हो डिप्लॉयमेंट मोड में, तो आप एक बार जाके इंटरनेट पे भी इसके लिए डिटेल्स सर्च कर सकते हैं। बाकी इसका मैं पूरा डिटेल्स आपको इस वीडियो के लिंक में दे दूंगा कि इन स्टैंडर्ड यूनिफाई, स्टैंडर्ड Split और ट्रांसपेरेंट Split का क्या-क्या मीनिंग है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा हो सकता है मैं भी गलत हो सकता हूँ, बट हम जो यूज कर रहे हैं हम स्टैंडर्ड यूज कर रहे हैं जो हमको ज़्यादा सिक्योर है। तो गाइज चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।